हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इनवर्स ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन चैप्टर सेकंड का एग्जांपल नंबर सेवन देखते हैं बच्चों क्या है। Prove that tan inverse x plus tan inverse two x by one minus x square equal to tan inverse three x minus x cube upon में one minus three x square. Left hand side को राइट हैंड साइड के इक्वल या राइट को लेफ्ट के इक्वल प्रूव करना है। अब इसको लेफ्ट से लेके चलोगे लेफ्ट से भी प्रूव कर सकते हो, राइट से लेके चलोगे राइट से भी कर सकते हो, दोनों तरफ से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। इधर से करना है लेफ्ट हैंड साइड से तो आपको tan inverse a plus tan inverse b का फॉर्मूला लगाना है, थोड़ी सी कैलकुलेशन डिफिकल्ट हो जाएगी और आंसर फिर भी आपका आ जाएगा राइट हैंड साइड के इक्वल। दूसरा इजी तरीका है, आप राइट हैंड साइड को लेके चलो, उससे आप लेफ्ट हैंड साइड के इक्वल प्रूव कर दो, कर देते हैं भाई। तो यहां पे देखो राइट हैंड साइड हमें क्या दे रखी है, tan inverse three x minus x cube upon में one minus three x square. अब यहां पे फॉर्मूला बन रहा है हमारा, अगर मैं x is equal to tan theta put कर दूं, put x is equal to tan theta. अब भाई बाहर tan inverse है, अंदर sin theta put करने से cos theta put करने से कोई फॉर्मूला नहीं बनेगा, तो क्या फायदा है। तो x is equal to tan theta put कर दिया तो क्या बन गया, tan inverse three tan theta minus tan cube theta upon में यहां पे क्या है मेरे पास one minus three tan square theta. अब ये फॉर्मूला किसका होता है बच्चों, टेन थ्री थीटा का। इंट्रोडक्शन में मैंने बता रखा है चैप्टर सेकंड के सारे फॉर्मूले। टेन इनवर्स, तो ये क्या बन गया टेन थ्री थीटा का फॉर्मूला। टेन से टेन कैंसिल आउट हो गया, तो यहां पे सिंपल सिंप्लीफाई होके क्या आ गया थ्री थीटा। अब थीटा की वैल्यू हमें यहां से निकालनी पड़ेगी, थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया, टेन को उस तरफ ले जाओ टेन इनवर्स एक्स, तो ये किसके इक्वल आ गया मेरा थ्री टेन इनवर्स एक्स के इक्वल आ गया। अब आप सोचोगे सर ये तो लेफ्ट हैंड साइड नहीं थी तो क्या किया जाए। अब यहां पे देखो बच्चों tan inverse x plus tan inverse two x by one minus x square है। अब जिसको फॉर्मूले आते हैं फिर वही बात कह रहा हूं मैं, उसको समझ में आ गया होगा ये टेन इनवर्स टू एक्स का फॉर्मूला है, ये टेन इनवर्स एक्स का है, तो इसको ब्रेक कर लो। थ्री टेन इनवर्स एक्स को मैं ऐसे लिख सकता हूं, यानी टेन इनवर्स एक्स प्लस में टू टेन इनवर्स एक्स, ये टू टेन इनवर्स एक्स हो गया हमारा। तो टेन इनवर्स एक्स प्लस में two tan inverse x formula बन गया, तो क्या हो गया टेन इनवर्स एक्स और प्लस में टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, tan inverse two x by one minus x square. ये हो गया hence proved right hand side के और राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड, तो यहां पे लिख देंगे left hand side is equal to right hand side. अब आपका दिल कर रहा हो सर मैं लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलूंगा और राइट हैंड साइड प्रूव करूंगा, कर लो भाई। ये आपने एक्स मान, ये ए मान लेता है, मान लेना है, ये बी मान लेना है। Tan inverse a plus tan inverse b का आपने फॉर्मूला अप्लाई करना है, आपका यहां पे भी प्रूव हो जाएगा। आप करके देखना इस चीज को, ठीक है। Tan inverse a plus tan inverse b का फॉर्मूला क्या होता है, tan inverse a plus b upon में वन माइनस ए बी। वो फॉर्मूला आप यूज करेंगे और उससे आपका यही चीज प्रूव हो जाएगी। क्लियर बात। क्वेश्चन नंबर एट भी देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट के अंदर हमें क्या दे रखा है, find the value of cos of secant inverse x plus cosecant inverse x. इसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। क्या दे रखा है, cos of secant inverse x plus में कोसिकेंट इनवर्स एक्स। अब क्या किया जाए, ये क्या आ गया, ये तो होगा ही नहीं हमसे। क्यों नहीं होगा, फॉर्मूले जिसको आते हैं उससे होगा, बिल्कुल चुटकियों में होगा। आपको पता है सीकेंट इनवर्स एक्स प्लस में कोसिकेंट इनवर्स एक्स जो होता है वो किसके इक्वल होता है, पाई बाई टू के इक्वल। फॉर्मूला है। Sine inverse x plus cos inverse x pi by two के होता है, cot inverse x plus tan inverse x pi by two के होता है, और secant inverse x plus cosecant inverse pi by two के इक्वल होता है। बस यहां पुट कर दो तो क्या आ गया, cos of pi by two, और कोस पाई बाई टी की टू टू की वैल्यू क्या होती है, जीरो। आंसर हो गया बस। था ना चुटकियों में होने वाला क्वेश्चन, बट जिसको फॉर्मूले आते हैं उसी से होगा चुटकियों में। ऐसे नहीं है भाई फॉर्मूले याद नहीं किए हैं, लिख के प्रैक्टिस नहीं की है और चुटकियों में सोल आउट हो जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता। हाँ, प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपके वो हेल्प कर दूंगा, बट आपको चैनल को सपोर्ट भी करना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना है, क्योंकि दूसरे बच्चों का भी भला हो सके और कर भला तो हो भला। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.